एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग 4 जुलाई के एथिक्स के पेपर की case study को डिस्कस करेंगे। तो चलिए, हमें दो केस स्टडीज़ दी गई थी इस पेपर में। तो पहला case study हम लोग देखते हैं। पहले case study में ये बताया गया है कि आप एक संगठन के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभालते हैं और वहाँ देखते हैं कि बहुत सारी खामियाँ हैं। वो खामियाँ क्या हैं उसको मैंने प्रकरण से संबंधित तथ्यों के रूप में यहाँ पे लिखा हुआ है। प्रकरण से संबंधित तथ्यों को लिखने से फ़ायदा ये है कि जब आप प्रश्नों का जवाब लिखेंगे तो तथ्यों के से समायोजित कर पाएंगे, तथ्यों के आधार पर उनको लिख पाएंगे। इसीलिए case study को सॉल्व करते वक्त छोटे-छोटे पॉइंट्स में इनको लिख लेना चाहिए। जैसे पहला तथ्य हम लोगों को दिया गया कि स्टाफ समय का पाबंद नहीं है, व्यर्थ बातचीत में समय नष्ट करता है, जन शिकायतों पर त्वरित कार्यवाही नहीं होती है, सभी स्तरों पर भ्रष्टाचार है वहाँ पे और संगठन निम्न स्तर का है। जहाँ ये ऊपर दी गई चार कमियाँ होंगी तो संगठन अपने आप निम्न स्तर का हो ही जाएगा। फिर प्रश्न पूछा गया है कि सरकारी संगठनों की सेवाओं का निम्न स्तर होने का क्या कारण है। तो यहाँ पे देखिए, मुख्यतः जो बात है वो है कुशल प्रबंधन का अभाव, क्योंकि अगर प्रबंधन वहाँ पे होता तो उनकी इन कमियों पे पाबंदी लगाई जा सकती थी, इनको नियंत्रित कर किया जा सकता था। तो हमारा जो पहला पॉइंट होगा वो ये होगा कि वहाँ पे कुशल प्रबंधन का अभाव है, अर्थात वहाँ के जो प्रबंधक हैं, जिन लोगों के हाथों में प्रबंधन की जिम्मेदारी है, वो कुशलतापूर्वक अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे प्रबंधन से तात्पर्य आपने अगर मैनेजमेंट में एक पोस्ट कार वेव थ्योरी है, planning, organising, staffing, directing, coordination and budgeting. कुल मिला के मैनेजमेंट के कार्यों को पोस्ट कार्ब के माध्यम से समझा जाता है। तो इन सभी का यहाँ पे कमी दिखाई पड़ती है कि ना तो प्लानिंग प्रॉपर हो पाती होगी कार्यों की, ना ही उनकी ऑर्गेनाइजिंग होगी प्रॉपर कि सही व्यक्ति को सही कार्य सौंपे जाए, है ना, उनको किस ढंग से करना है, है ना, बजटिंग की भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसको हम लोग एक हेडिंग में लिख सकते हैं, कुशल प्रबंधन का अभाव है। क्योंकि समय पे स्टाफ नहीं आता है तो इसका तात्पर्य ये है कि उनमें अनुशासन की भी कमी है सभी लोगों में, चाहे वो उच्च स्तर पे हो या निम्न स्तर पे है। फिर तीसरा पॉइंट हो सकता है समर्पण का अभाव। वो समर्पित नहीं है अपनी सेवा के प्रति, अपनी नौकरी के प्रति या अपने कार्य के प्रति। वो उसे सिर्फ इसे नाइन टू सिक्स का जॉब मानते हैं, न कि उसको ये मानते हैं कि वो किसी एक विशेष कार्य से जुड़े हुए हैं।
फिर पर्यवेक्षण का प्रभावशील न होना। सुपरविजन या पर्यवेक्षण जब उच्च अधिकारी अपने निम्न अधीनस्थों की नहीं करते तो भी वो ठीक रिजल्ट नहीं आता है। तो इसलिए यहाँ पे पर्यवेक्षण भी प्रभावशील या इफेक्टिव नहीं दिखाई पड़ता है। और यही वजह है कि संगठन का स्तर जो है वो निम्न है। फिर जवाबदेहिता की कमी है, क्योंकि कोई भी किसी को जवाब देने के लिए उत्तरदायी नहीं है। अगर काम समय पे नहीं होता है तो ठीक है, चलता है, उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। समय प्रबंधन का अभाव है, टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि वो समय पे आते नहीं हैं। जब समय पे आएंगे नहीं तो काम नहीं करेंगे। बहुत सारा टाइम वो अपना गॉसिप से और बातों में बर्बाद करते हैं। तो इससे पता चलता है कि वो उनमें समय प्रबंधन का अभाव है। अभिप्रेरणा की कमी, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में मोटिवेशन नहीं है तो वहाँ के लोग कार्य करने में रुचि नहीं लेते हैं और मनवांछित या जो डिजायर्ड टारगेट्स होते हैं उनको समय पे अचीव नहीं किया, देखने को मिलता है कि वो नहीं कर पाते हैं। फिर जनता में भी जागरूकता की कमी है। अगर ऐसा नहीं होता तो जनता ज्ञापन सौंपती, जनता बार बार मांग करती और एक दबाव बनाती इन कर्मचारियों अधिकारियों के ऊपर काम करने का। फिर अगला पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं कि लोक सेवकों में प्रशासनिक मूल्यों की कमी है, जैसे सत्यनिष्ठा, क्योंकि उन्होंने शपथ ली होगी कि मैं काम टाइम पे करूँगा, से जन सेवा करूँगा, संविधान के प्रति समर्पित रहूँगा, लेकिन वो यहाँ पे अपने इन मूल्यों का पालन नहीं करते हैं, ना तो सत्यनिष्ठ है ना ही कर्तव्य परायण है। फिर वहाँ पे शिकायत निवारण तंत्र की भी कमजोरी है, अन्यथा जन शिकायतों पर त्वरित कार्रवाई की जाती है। तो यहाँ पे शिकायत निवारण तंत्र जो है प्रभावशील नहीं है या कमज़ोर है। अतिरिक्त लाभ लेने की आकांक्षा, हो सकता है कि ये ऑर्गेनाइजेशन के जो कर्मचारी हैं वो अतिरिक्त लाभ पाने की इच्छा रखते हों, तभी वो समय पे काम न तो आते हैं ना ही समय पे काम करते हैं, बहुत सारा टाइम यहाँ वहाँ बर्बाद करते हैं। एक और पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं कि लक्ष्य निर्धारण और उनके समय पर पूरा न होने पर कार्रवाई न होना। यहाँ पे टारगेट फिक्स नहीं है कि हर कर्मचारी कितनी फाइलें पे काम करेगा या कौन-कौन से काम करेगा और कितने समय में करेगा। अगर ऐसा होता और उस पर प्रॉपर निगरानी रखी जाती और अगर काम पूरा न होने पर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती तो ऐसा निम्न स्तर नहीं होता। तो ये प्रमुख कुछ कमियां हैं जो सरकारी संगठनों के स्तर को कम होने के पीछे कारण है। इन्हीं कारणों की वजह से सरकारी संगठनों की सेवाओं का जो स्तर है वो निम्न होता है, जो हमें इस case study के आधार पर प्राप्त होता है।
अगला प्रश्न हमें पूछा गया कि स्टाफ को प्रेरित करने के क्या उपाय हो सकते हैं या कि आप कैसे उन्हें प्रेरित करेंगे। तो देखिए, जब समस्या है कि इस तरह की ऑर्गेनाइजेशनल प्रॉब्लम है तो सबसे पहले उसका अन्वेषण किया जाना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन किया जाना चाहिए कि प्रॉब्लम है कहाँ। इसके लिए सभी कर्मचारियों के साथ व्यक्तिगत तौर पे और सामूहिक मीटिंग्स की जानी चाहिए और उनकी मनोवृत्ति को समझना चाहिए कि आखिर प्रत्येक व्यक्ति अपना कार्य ढंग से क्यों नहीं कर रहा है, ये अपना समय ज़्यादातर गॉसिप या फालतू की बातों में क्यों बर्बाद करते हैं। फिर सभी कर्मचारियों के लिए उनके लक्ष्यों का निर्धारण होना करना चाहिए कि आप इतने समय में इतनी फाइलें अच्छे से करेंगे, उनका पूरा काम देखेंगे और उचित पर्यवेक्षण, समय समय पर उसका सुपरविजन कि आपको ये काम दिया गया है, आपने काम कितना किया हुआ है, और ज़रूरत पड़ने पर उन्हें मार्गदर्शन देना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मार्गदर्शन के अभाव पे भी कर्मचारी आगे काम नहीं कर पाते हैं। लक्ष्यों के प्राप्त होने पर उसका क्रेडिट सभी लोगों को देना, सभी कर्मचारियों को देना चाहिए। ये एक तरह का मोटिवेशन होगा, क्योंकि जब टारगेट पूरे हों तो अधिकारियों को ये का ये कर्तव्य बनता है कि वो उसे बांटें, अपने पीठ थपथपाएं अपने सहयोगियों की कि आपने बहुत अच्छा किया। फिर अगला पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं कि सांवेगिक बुद्धि का प्रयोग कर अपने सहयोगी कर्मचारियों की स्ट्रेंथ पता कर उसके अनुरूप उन्हें कार्य करना। यहाँ इमोशनल इंटेलिजेंस, देखिए आपने पढ़ा होगा एथिक्स में कि इमोशनल इंटेलिजेंस क्या होता है ना, तो उसके आधार पर अपने सहयोगी कर्मचारी के मनोभावों का पता करना कि वो किस तरह के व्यक्ति हैं वो, और हर व्यक्ति की मनोदशा अलग-अलग होती है और उसी के अनुसार अगर उनकी जो स्ट्रेंथ है उसी के अनुसार उनको कार्य दिए जाने चाहिए। अगर कोई व्यक्ति पब्लिक डीलिंग बहुत अच्छी करता है तो उसको पब्लिक डीलिंग के कार्य में लगाया जाना चाहिए, उसको फाइल वर्क में नहीं लगाया जाना चाहिए। इससे दोनों की उत्पा-, उसकी उत्पादकता बढ़ेगी। अगर कोई व्यक्ति पब्लिक डीलिंग में अच्छा नहीं है लेकिन फाइल वर्क में बहुत अच्छा है तो उसको फाइल वर्क दिया जाना चाहिए। ये एक उदाहरण मैंने दिया। तो इस तरह के भी निर्णय लेने चाहिए। योजनाओं के क्रियान्वयन और निर्णय लेते समय अधीनस्थ कर्मचारियों के सुझावों पर भी ध्यान देना चाहिए। जब भी कोई प्लान बनाया जाए किसी भी तरह का, तो सीनियर्स को हमेशा अपने सबॉर्डिनेट्स से चर्चा करनी चाहिए। इससे उन्हें एक मोटिवेशन प्राप्त होता है कि सीनियर्स उन्हें वैल्यू दे रहे हैं, है ना, उनकी बात को सुन रहे हैं। अगर उनके पास कोई समस्याएँ भी हैं, उनकी व्यक्तिगत, सॉरी, उनकी कोई समस्याएँ हैं ऑफिशियल एग्जीक्यूट करने में प्लान को लेकर के, तो उस पर भी ध्यान दिया जाना चाहिए।
फिर शिकायत निवारण तंत्र को मजबूत करना चाहिए कि कोई भी शिकायत आती है तो उसको त्वरित कार्रवाई की जाए। कर्मचारियों के मध्य टीम भावना का विकास होना चाहिए, क्योंकि हमेशा टीम जीतती है। एक प्लेयर या दो प्लेयर अगर अपना काम करेंगे, खेलेंगे तो वो उतना अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाएंगे। फिर सकारात्मक और नकारात्मक अभिप्रेरणा की व्यवस्था की जानी चाहिए। सकारात्मक से तात्पर्य है पुरस्कार से, पीठ थपथपाने से, प्रशंसा करने से, प्रशंसा पत्र देने से, प्रमोशन के लिए रिकमेंडेशन देने से, और जो लोग ढंग से काम न कर रहे हों उनके खिलाफ कार्रवाई करने से, फाइनेंशियल पेनाल्टी, इंक्रीमेंट रोक देना, और यदि ज़्यादा उनके द्वारा किया जाने वाले जो कार्य हैं वो वो खराब होते जा रहे हैं, वो दिशा निर्देशों का पालन नहीं कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ सस्पेंशन तक की कार्रवाई पे चले जाना चाहिए। विभागीय आचार संहिता को लागू करना चाहिए। उस विभाग की आचार संहिता को प्रॉपर तरीके से लागू करना चाहिए और उसका उल्लंघन होने पर दंड की व्यवस्था होनी चाहिए। समय समय पर उचित प्रशिक्षण की भी व्यवस्था होनी चाहिए। ये बात भी सही है कि कई बार जब सिस्टम चेंज होता है तो कर्मचारियों को असहजता महसूस होती है। जैसे जब सरकारी ऑर्गेनाइजेशन में कंप्यूटर आया था तो वो कंप्यूटर ट्रेंड नहीं थे, तो काम करने में देरी होती थी, उनका मन नहीं लगता था। तो जब इस तरह का कोई बदलाव आए समय के साथ तो उन्हें समय समय पर ट्रेनिंग भी दी जानी चाहिए, और यह ट्रेनिंग न केवल कार्य से संबंधित होनी चाहिए बल्कि व्यवहारात्मक भी दी जानी चाहिए, जिससे कि उनका जो व्यवहार होगा वो अच्छा होगा। हमारा अगला जो case study है या प्रकरण है, उसमें एक व्यक्ति है मिस्टर निशांत। वो एक समाजवादी विचारधारा के बुद्धिजीवी प्रोफेसर हैं। वे एक पार्टी के थिंक टैंक से जुड़े हुए हैं। वे आह्वान करते हैं कि संभ्रांत लोगों जैसे कि अधिकारियों, राजनेताओं को अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में एडमिशन करवाना चाहिए। यह एक सामाजिक विचारधारा को बढ़ाने का तरीका है। लेकिन बाद में ये पता चलता है कि वे अपने स्वयं के बच्चे का एडमिशन अभिजात्य स्कूल में करवाने के लिए प्रयासरत हैं और इसके कारण उनकी आलोचना हो रही है, लोग उनको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। और इसमें पहला जो प्रश्न पूछ लिया गया है इस आधार पर कि क्या निशांत को अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में प्रवेश दिलाना चाहिए। देखिए, इस प्रकरण से स्पष्ट है कि उनकी कथनी और करनी में अंतर है, अर्थात उनकी सत्यनिष्ठा पर प्रश्न चिन्ह है। उनको दोहरा मापदंड का व्यक्ति माना जाने लगेगा और मान उनके जो कार्य हैं वो दोहरे मापदंड वाले हैं, वो कहते कुछ और हैं और कर कुछ और रहे हैं, जो कि किसी भी सभ्य समाज के लिए ठीक नहीं है। वे एक प्रोफेसर हैं, निश्चित तौर पे उनके फॉलोअर्स होंगे, उनके अनुकरण करने वाले लोग होंगे। अगर वे दोहरे मापदंड अपनाएंगे तो उनके जो अनुयायी हैं वे भी दोहरे मापदंड अप...
मिस्टर निशांत यहाँ एक पार्टी से भी जुड़े हुए हैं। अगर वो दोहरे मापदंड अपनाते हैं तो इससे पार्टी की छवि भी धूमिल होगी, पार्टी पर भी दोहरे मापदंड अपनाने का आरोप लगेगा। अतः उनके पास देखिए दो विकल्प हैं। समाजवादी विचारधारा छोड़ दें ताकि जनता में गलत संदेश न जाए और कोई क्रिटिसाइज भी नहीं करेगा, और दूसरे अपने बच्चे का एडमिशन भी सरकारी स्कूल में करवाएँ और अन्य बुद्धिजीवियों के लिए एक आदर्श बने। ऐसा करने से सरकारी स्कूलों की स्थिति में भी सुधार होगा। ऐसे क्योंकि वो एक बुद्धिजीवी हैं, जो सुविधाएँ सरकारी स्कूलों में होनी चाहिए और भ्रष्टाचार के कारण या किसी वजह से नहीं दी जा पा रही हैं, उसके लिए संभ्रांत लोग जो हैं उनके जैसे दबाव बना सकते हैं, सरकार से अपील कर सकते हैं, अधिकारियों से अपील कर सकते हैं, निवेदन कर सकते हैं कि उन सुविधाओं को उपलब्ध करवाएँ, जिसका फ़ायदा समाज के कमज़ोर वर्ग के बच्चों को भी मिलेगा। तो इसलिए संभ्रांत वर्ग के लोगों को, जैसे कि निशांत हैं, उनको अपने बच्चों का एडमिशन जो है सरकारी स्कूलों में करवा लेना चाहिए। अच्छा, इस तरह से वो रोल मॉडल भी बन सकते हैं। जैसे आपने सुना होगा कुछ समय पहले एक आईएएस ने अपनी बच्ची का एडमिशन आंगनवाड़ी में करवाया था, जिसकी काफ़ी प्रशंसा हुई थी। वो एक रोल मॉडल की तरह पेश की गई थी न्यूज़पेपर्स में और उसे सभी जगहों पे सराहा गया था। तो यहाँ पे भी मिस्टर निशांत ये काम कर सकते हैं और अपने बच्चे का एडमिशन अगर सरकारी स्कूल में वो करवाते हैं तो उनकी पार्टी के लिए, उनके लिए, दोनों के लिए एक अच्छा संदेश जाएगा और फ्यूचर में सरकारी स्कूलों में भी सुविधाओं को बढ़ाने के लिए भी वो कार्य कर पाएंगे, जिससे कि कमज़ोर वर्ग के लोगों का फ़ायदा होगा। तो ये एक सबसे उचित विकल्प प्रतीत होता है। दूसरा प्रश्न पूछा गया है कि क्या निशांत को बौद्धिक विमर्श त्याग देना चाहिए? देखिए, बौद्धिक विमर्श से तात्पर्य है बौद्धिक विचारों का आदान प्रदान, उन पर तार्किक चर्चा करना, और इससे समाज के विकास की में गतिशीलता आती है, क्योंकि समाज की समस्याओं का निराकरण जो होता है बौद्धिक विचार विमर्श के माध्यम से ही निकलता है। और यदि उनके जैसा व्यक्ति बौद्धिक विमर्श त्याग देगा तो यह ठीक नहीं है, क्योंकि उनके बौद्धिक विचारों से समाज को लाभ मिल सकता है। अतः उन्हें बौद्धिक विमर्श नहीं त्यागना चाहिए। फिर तीसरा प्रश्न पूछा गया, क्या उन्हें अपनी पार्टी के लोगों को अपने समर्थन में खड़ा करना चाहिए? देखिए, पार्टी भी उनसे उनके गुणों के कारण जुड़ी हुई है। पार्टी ने उन्हें अपने थिंक टैंक में रखा हुआ है क्योंकि वो उनके ऊपर भरोसा करती है, वो उन्हें बुद्धिजीवी मानती है और ये मानती है कि वे अपनी बुद्धि, अपने जो ज्ञान है उसके माध्यम से पार्टी को आगे लेके जाएंगे, पार्टी को सही दिशा देंगे, क्योंकि थिंक टैंक का काम होता है प्लानिंग करना।
उन्हें अपने कार्यों द्वारा ऐसे आदर्श स्थापित करने चाहिए जिससे कि पार्टी को भी लाभ हो और पार्टी के लोगों का उन पर भरोसा बढ़े। अगर वो दोहरे मापदंड अपनाएँगे, सत्यनिष्ठा पे उनके अगर प्रश्न चिन्ह लगेगा, इससे पार्टी की भी आलोचना होगी। अगर वो पार्टी के लोगों को अपने समर्थन में लेके खड़ा करेंगे तो एक और उन पे आरोप लग सकता है, ये कि गुंडागर्दी और बाहुबली होने का, कि ये जो है तो गलत कर रहे हैं, ऊपर से दबाव बना रहे हैं। तो बल्कि उन्हें ये करने की बजाय एक ऐसा कार्य करना चाहिए जो उनकी विचारधारा और उनके व्यवहार दोनों को में सम्मत हो, जो कि सरकारी स्कूल में एडमिशन कराने का अपने बच्चे का, और अपने क्रिटिसिज्म पे, अपने क्रिटिसिज्म को रोकने के लिए उनको लोगों का भरोसा जीतना चाहिए अपने कार्यों के द्वारा, न कि लोगों को दबाने के लिए अपने पार्टी के लोगों को खड़ा करना चाहिए। और इस तरह अगर वो अपनी सत्यनिष्ठा स्थापित करते हैं तो इससे पार्टी को भी लाभ मिलेगा और लोग भी उन्हें रोल मॉडल मानने लगेंगे। चौथा प्रश्न पूछा गया है, क्या अपने बच्चे का एडमिशन अभिजात स्कूल में कराना चाहिए? देखिए, अगर वो अभिजात स्कूल में अपने बच्चे का एडमिशन करवाते हैं और ये सोच के कि वहाँ पे सारी सुविधाएँ होंगी और उसके, उनके बच्चे के भविष्य के लिए बहुत अच्छा होगा, ये एक प्रश्न हो सकता है कि उनके बच्चे का भविष्य वहाँ पे बहुत अच्छा होगा, इसीलिए शायद वो चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे सवाल निशांत की सत्यनिष्ठा का है, क्योंकि वो सुविधाएँ तो सरकारी स्कूलों में भी लाई जा सकती हैं, क्योंकि वो पार्टी से जुड़े हुए हैं, बहुत सारे सरकारी स्कूलों में अच्छी सुविधाएँ मिल सकती हैं। और निशांत जैसे लोगों को ही समाज में परिवर्तन लाने ला, ला सकते हैं। निशांत जैसे लोगों को ही इसके लिए प्रयास करने होंगे। अगर वो पीछे हट जाएँगे कि नहीं, हम तो अपने बच्चों का एडमिशन अभिजात्य वर्ग के, के स्कूलों में करवाएँगे, तो सरकारी स्कूलों की दशा में कभी भी सुधार नहीं हो पाएगा। इसीलिए उन्हें अपनी सत्यनिष्ठा स्थापित करने के लिए कदम उठाना चाहिए। उनकी प्रश्न जो उनकी सत्यनिष्ठा पे जो प्रश्न चिन्ह है उसको दूर करना चाहिए। और उन्हें लगता है कि अगर सरकारी स्कूलों में सुविधाएँ अच्छी नहीं हैं तो उन्हें सुधारने के लिए अधिकारियों से बात करनी चाहिए, सरकार से बात करनी चाहिए और अपने बच्चे का एडमिशन अभिजात स्कूल की बजाय सरकारी स्कूल में करवा कर अन्य लोगों को भी प्रेरित करना चाहिए। और उनकी इस प्रयास से समाज का एक बड़ा वर्ग जो है लाभान्वित होगा। फिर प्रश्न पूछा गया है, सामान्यतः बुद्धिजीवी वर्ग अपने बच्चों का एडमिशन अभिजात्य वर्ग में क्यों करवाते हैं? तो उसके कुछ निम्न कारण हम लोग देख सकते हैं कि अभिजात्य स्कूल में बच्चों के सर्वांगीण विकास की तो सारी सुविधाएँ होती हैं, स्पोर्ट्स फैसिलिटी, कल्चरल एक्टिविटी, ये सब चीज़ें होती हैं। वर्तमान में ये एक स्टेटस सिंबल ही बन गया है कि अभिजात्य वर्ग के बच्चे जो हैं अभिजात्य स्कूलों, एलिट क्लास के, के स्कूलों में जाएँगे तो उनको उन्हीं के जैसा एनवायरनमेंट मिलेगा, उनका ख्याल रखा जाएगा। सरकारी स्कूलों में बेसिक सुविधाओं का भी अभाव है, है ना। हम लोग देखते हैं कि बिल्डिंग नहीं होता, फर्नीचर नहीं होता, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं।
तो इसलिए भी अभिजात्य वर्ग जो है वो नहीं चाहता कि उसके बच्चे सरकारी स्कूल में जाएं। शिक्षकों का स्तर सरकारी स्कूल में गिरता जा रहा है दिन ब दिन, ये भी एक कारण है। सरकारी स्कूल रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं है। देखा गया कि सरकारी स्कूलों में बच्चों का सिर्फ आना और जाना, उन टीचरों को इस बात से कोई सरोकार नहीं होता है कि वो क्या पढ़ रहे हैं, उनके कितने परसेंट बन रहे हैं। जबकि प्राइवेट स्कूल क्योंकि एक अच्छी खासी फ़ीस लेते हैं, वो अपनी ज़िम्मेदारी होती है उनकी, और पेरेंट्स उनसे बात कर सकते हैं, उनके ऊपर एक दबाव बना सकते हैं। तो इसीलिए अभिजात्य वर्ग जो है सरकारी स्कूलों की तरफ न जा करके अभिजात स्कूलों में अपने बच्चों का एडमिशन करवाते हैं। पूरे case study में देखिए ध्यानपूर्वक अपने को ये रख, बात समझनी है कि जो तथ्य दिया गया है उसको एथिक्स के मूल्यों के साथ सॉल्व करना है। जैसे इस case study में सत्यनिष्ठा, दोहरा मापदंड, है ना, रोल मॉडल बनना, प्रेरणा, अभिप्रेरणा, तो ये सारी चीज़ों को हमको लिखना होगा जिससे कि हम उसको एक आधार दे पाएंगे, अपने आंसर का एक बेस बना पाएंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको एक case study समझ में आई होगी। दूसरी केस स्टडीज़ को भी आप सॉल्व करें इसी आधार पर, और कोई समस्या आए तो आप ज़रूर बताएं। Thank you.